हेलो गाइज वेल्कम बैक टो माय चैनल तो आज मेक मेकप लुक करने जा रही हूं बहुत टाइम बाद मुझे पता है मेरे बहुत सार ग्रेयर दिख रहे हैं आगे से इसके दो दिन बाद मैं कलर कराया ही थी तो यहां पर मेरा तीज का फास था सिंधी तीज थी आज तो उस के लिए तो बिंदी सिंदूर जब लगा रखा था मैंने तो काफी अच्छे से लगा के गैब देना है पांच-पांच मिनट का हर स्टैप के बीच में तो मैं आज आप से एक स्टोरी शेयर करती हूं मेक अप तो अमेशा में आपके साथ शेयर करती हूं कंसीलर लगाया है सुइस ब्यूटी का जिसमें थोड़ी ओरेंज टोन भी है ताकि वो मेरे पिग्मेंटेशन को कैंसल कर दे कम दिखती है मोबाइल के कैमरे में पिग्मेंटेशन पर मेरे फेस पर है आप पास से देखेंगे तो डॉट डॉट दिखते हैं तो इसको मैं आज आपको बता देती हूं जब मैंने 2014 में मेकप सीखा था तो मैं अपने ओपर बिल्कुल भी मेकप नहीं कर सकती थी और मेरे फ्रेंड्स मेरे कलीक्स जो थे हमें एक दूसरे के ओपर मेकप किया करते थे पर सब लोग जैसे एक पार्टनर होता है एक के ओपर आपने किया सीखने के टाइम और सामने वाले ने आपने किया तो ऐसे करके सीखा जाता है सबको पता है यह बाद तो तब तो नहीं मिलता था पार्टनर तो मैं स्किप कर देती थी क्लास तो मैं हेयर की क्लास में चली जाती थी या कोई इच ब्यूटी उटी का करने लगती थी मैंने की तब मुझे एकदम से थोड़े महीनों पहले फील होने लग गया यहां कॉंटॉर किया है मैंने यह मेकप ना अब मुझे बिल्कुल तीज के दिन करवा चौत के दिन या कोई भी पाटे मेकप के लिए कर सकते हैं यह टॉन वाइट मैं कंसीलर लगा रही हूं तो ना मुझे यह महसूस हुआ जब मेरी शादी ओने वाली थी कि मैं एक अदर सिटी में शादी कर रही हूं तो मैं बहुत सारी जीजे जो अपने वाइनर तो हर कोई लगा लेता है पर मैंने पूरा फुल-फुल मेकप कभी भी अपने उपर नहीं किया आई मेकप तो बिल्कुल नहीं कि तो मैं बहुत जादा टेंजड थी उस टाइम में आफिस में जॉब करती थी as a makeup artist plus manager तो वहाँ पर मैं सबसे बार share करती थी कि मैं कैसे करूंगी मैंने तो आज तक अपने उपर नहीं किया कभी जोरती नहीं पड़ी इतनी अच्छी post पे थी salon में थी तो हर काम वहाँ हो जाता था तो खुद से मैं कुछ कुछ करने लगी तब एक दिल में थोड़ा सा दर तो मेरे आई गया था कि अब मुझे खुद से करना है हर चीज खुद से करनी है अब शायद मैं काफ़े टाइम जॉब ना कर पाऊ यह मेरी प्रेफरेंस थी कि अब मैं घर को ही टाइम दूँगी थोड़े टाइम उसके बाद जॉब ट्राइ करेंगे या देखेंगे अपना करेंगे बिजनेस जैसा भी फैमिली के साथ बातचीत होगी तो बहुत जादा दिमाग में डर था मेरे तो बहुत लोग कोशन पूछते हैं हमसे खुद पे मेकप नहीं होता तो मैंने जब मेरी गुडिया होई एक साल के अंदर अंदर ही उसके फर्स्ट लोडी पे मैंने अमना यूट्यूब चैनल शुरू किया था तो तब मैंने अपना फर्स्ट मेकप डाला लोडी का मेकप था मैं नीचे टैक करूँगे आप देखना उस मेकप में और आज के मेकप में मेरे बहुत फरक है बहुत जादा डिफरेंस है और नहीं आए गी है मैंने पाउडर लगाया बहुत टाइम बाद था महमारत का तो यह बहुत सारा पफ में आ गया इतना पाउडर कभी नहीं लगा रहा है बिल्कुल ब्रश से हलका हलका लेके लगाना आप और आज ना रिंग लाइट नहीं है अब शायर मैं सनलाइट में ही शूट करूंगी जब तक मैं इधर हूँ तो गाइस मैंने धीरे-धीरे करके अपना यूट्यूब चैनल शुरू किया मुझे लगता था कि मैं सारा दिन काली क्यासे बाटिया हूं तो जब यूट्यूब लॉगडाउन में बहुत जादा मेरी वीडियो को पसंद करते हैं मुझे अब थोड़े बहुत कोलाबरेशन आ रहे हैं बट वो भी बस प्रोड़क कोलाबरेशन ऐसा कुछ नहीं कि मुझे बहुत पैसा मिल रहा है पैसा मुझे अभी तक एक पैने नहीं मिला जितना भी चार साल में लगाया है मैंने अपन सिर्फ जोगाश है अगर कोहीं में कब सीखना चाता है तो इसलिए में जूम करके बहुत बार ना इमेयक ब इखाती में जितना मेरी पूरी विडियो में टाइम लगता वतना किसी में लगता आई मेंक हैं में करेदना अपने ए यह रस्ट कलर के कलर से ही मैं क्रीज बना रही हूं मैंने आज कंसीलर से क्रीज नहीं बनाई है यह एक साड़ी की कोलाबरेशन का मेकप कर रही हूं मैं और तीज भी था तो मैंने सुचा इसी मैं मैं पूजा कर लूँगी त्यार हो जाओंगी अच्छी सी पिक्स वग्यारा भी मैं ले लूँगी क्योंकि पूरा दिन फास था पानी पीना नहीं था तो कुछ करके थोड़ा सा काम वाम करके मन और लग जाता है तो यहां पर मैंने नीचे भी ब्लेंड कर लिया और ऐसे कभी भी आप लाइनर मत लगाना मेरी आदत है मैं बता रही हूँ सेल्फ मेकप में कभी नहीं करती थी तो उस टाइम से आप मेरे 2019 में मेरा चैनल देखोगे 20 में सौरी और अब मेरे मेकप या मेकप देखोगे तो बहुत फरक आता है तो मेरा कहने का ये स्टोरी सुनाने का मतलब यह है कि आप लोग जो मेरे को कमेंड में कहते हैं कि हम नहीं कर पाते, नहीं कर पाते, आप कर पाओगे पर आपके उपने लिए थोड़ा सा टाइम निकालना पड़ेगा थोड़ी सी चीजे collect करनी पड़ेगी बहुत जादा नहीं आशकल तो इतनी affordable चीजे market में आ गई है और एक self love नाम की भी कोई चीज होती है अच्छा यहाँ पे ना मैं toner और mist से set कर रही हूँ क्योंकि मैं अपना setting spray नहीं लाई हूँ अपने घर से यहाँ पे मैंने toner यूज कर रहा और बहुत जादा लगाया था उसके बाद मैं सुखाऊंगी इसको 10 minute क्योंकि वीडियो में तो मैं आपको इतनी लंबी वीडियो दिखा नहीं सकती यह sugar का लिप pencil है इसको ऐसा काजल भी मैं यूज करती हूँ मैंने symptom से लिया था आप भी try कर सकते हैं मुझे बहुत smooth लगता है मैं बहुत use कर रही हूँ इसको बहुत इतना सुंदर color है मैं किसी को चाहिए हो तो आप मुझे से comment में पूछ लेना तो guys कुछ भी करने के लिए थोड़ा सा महनत करनी पड़ती है अगर आप भी अच्छा make-up या कुछ भी सीखना चाहते हो मोटिव मेरा यह स्टोरी का कि आप अपनी life में थोड़ी सी भी महनत करेंगे तो आप हर चीज अचीज अचीव कर सकते हो कुछ भी ऐसा नहीं है जो लड़किया नहीं कर सकती या लड़किया ही कर सकते है दोनों कर सकते हैं दोनों ही एक्वल हैं और यहां पर आपको मेरी गुड़िया भी दिख गई होगी जो बिल्कुल किसी वीडियो में फुटेज लेने से छुटती नहीं हो और मेरा तो हेर बेंडी पीछे चला जाता है पता नहीं मेरे सर का स्टक्चर क्या है तो गाइस यह जो साडी है वो खादी और कॉटन प्योर कॉटन मटीरियल की है अगर आपको लेनी है तो आप मुझसे डियम कर सकते हैं कि कहां से लेंगे इंस्टाग्राम पेज में है मैं आपको बता दूँगी या आप मैंसे डियम कमेंट में पूछ सकते हैं इसकी डिटेल भी मैं आपको दे दूँगी फोन नंबर वग्यारा जहां से मैंने परचेज करी आप ले सकते हैं बहुत सुन्दर सुन्दर साड़ी हैं उनके पास ऐसा नहीं है कि सिरफ वाइट कलर में यह मेरी अपनी अप्रोच थी कि मुझे यह हैंड पेंट की वी है कि साड़ी बिल्कुल हाथ से पेंट की वी है खादी कॉटन में हैं बहुत सुन्दर है आप इसको एक बर जरू ट्राए करना अगर आप साड़ी पैनने के शौकीन है यह बहुत सारे तैवार आ रहे हैं आप ट्राए कर सकते हैं सुन्दर सुन्दर साड़ी हैं उनके पास कमेंट बॉक्स में आप मुझसे पूछना और डिटेल में दे दूँगी जो भी होगी तो प्लीज जरू ट्राए करना सब्सक्राइब टू माई चैनल लव यू अल तो गाइज मैं इस मेकप के बारे में आप मैंसे कुछ भी पूछना चाहते हैं कुछ भी करना चाहते हैं मतलब अगर मिस हो गया हो मेरी स्टोरी टैलिंग में तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं मैं आपके लिए हमेशा हाजिन हूँ आपने मुझे इतना सारा प्यार दिया है ऐसे ही देते रहना लव यू अल देहन रखे अपना और अपनों का बाई बाई सब्सक्राइब जरूर करके जाना प्लीज यहां तक आएं तो जब लेका जब आएं